नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes में। तो दोस्तों आज का जो सेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है यूपी पेट एग्जाम के लिए। जैसा कि कल हमने आप लोग को बताया था कि आप लोग का जो एग्जाम है अगस्त या फिर सितंबर तक में हो सकता है, तो बिल्कुल आप लोग अवेयर हो जाइए। किस तरीके से पेपर आता है, क्या आपका सिलेबस रहता है, नेगेटिव मार्किंग कितनी है, मैंने सब आपको ऑलरेडी बता रखा है। तो बिल्कुल आप लोग को डेली हम आपको यहाँ पर मॉक पेपर प्रोवाइड कराएंगे, बाकी शिवम सर अलग आपको और अदनान सर की भी क्लास आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो ये आप लोग के यूपी पेट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग रहेंगी। तो जो भी आप लोग की आगे जो आप लोग का मेन एग्जाम होगा, मुख्य परीक्षा होगी, तो मुख्य परीक्षा से पहले आपको पेट एग्जाम को क्वालिफाई करना होगा। तो क्या किस तरीके का पेपर रहेगा, क्या उसका लेवल रहेगा, किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे, किस किस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे, तो वन बाई वन करके आज हम आप लोग के साथ लगभग लगभग सभी, सभी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो अगर ये क्लास आपको इंपॉर्टेंट लगे, हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्लास को शेयर कीजिएगा और मिलकर आप सभी लोग सपोर्ट कीजिएगा। तो साथ में बोलेंगे जोर से एक बार जय बीएसए, जय बीएसए क्लास, और करते हैं आज की क्लास की शुरुआत। तो आज का पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने ये रहा। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, बुलंद दरवाजा जो है ये किसके द्वारा बनवाया गया था? दोस्तों बुलंद दरवाजा जो है किसके द्वारा बनवाया गया था? फटाक से आप लोग बताएंगे कि आपका सही जवाब क्या होगा, ट्राई कीजिए। ओके, तो देखिए बुलंद दरवाजे की अगर हम बात करेंगे, बुलंद दरवाजे का जो निर्माण है 1602 ईस्वी में अकबर ने करवाया था और इसे जो है प्रवेश द्वार का निर्माण गुजरात विजय के उपलक्ष्य में किया गया था। देखिए बुलंद दरवाजा जो है भारत के उत्तर प्रदेश प्रांत में आगरा शहर से 43 किलोमीटर दूर फतेहपुर सीकरी नामक स्थान पर है। बुलंद दरवाजे के तोरण पर ईसा मसीह से संबंधित कुछ पंक्तियां भी लिखी हुई हैं, ठीक है ना। तो आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा अकबर। तो जिन दोस्तों का भी आंसर अकबर आ रहा है तो बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, अकबरनामा के प्रसिद्ध लेखक कौन थे? अकबरनामा के जो प्रसिद्ध लेखक थे अबुल फजल हैं। आपको मैं बताना चाहूँगा कि अकबरनामा अबुल फजल ने लिखी है। इसके तीन भाग हैं, जिसमें तीसरा भाग आईने अकबरी बहुत इंपॉर्टेंट है और पहले भाग में अमीर तैमूर से लेकर हुमायूं तक मुगल शासकों के इतिहास का वर्णन है और दूसरे और तीसरे भाग में 1602 ईस्वी तक बादशाह अकबर के इतिहास का वर्णन इसमें देखने को मिलता है। ऐसे में अगर कभी भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन ये बनता है कि अकबरनामा के लेखक कौन हैं, तो आप इसको नोट कर लीजिएगा। मेरे सभी प्यारे दोस्तों, अकबरनामा के प्रसिद्ध लेखक हैं कौन हैं? इनका नाम है अबुल फजल। ओके, हाँ वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया कर पा रहे हैं आप लोग। तो क्लास में जिन दोस्तों का भी आंसर आ रहा है Abul Fazal, that's a perfect answer.
अब बढ़ते हैं आगे। हमारा आज का अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है। Do you know do you know about this question? Which of the following was the second province to have accepted the subsidiary treaty? आखिरकार निम्नलिखित में से कौन सा दूसरा प्रांत था जिसने सहायक संधि को स्वीकार किया था? अवध, मैसूर, पूना या फिर तंजौर? देखिए, ये बात है लॉर्ड वेलेजली के टाइम की। तो लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय शासक हैदराबाद का निजाम था। कौन था आपका? हैदराबाद का निजाम था। और निजाम ने सत्रह सौ अट्ठानवे में लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार किया। उसके बाद आपका मैसूर दूसरा राज्य हुआ है जिसने सत्रह सौ निन्यानवे में संधि पर हस्ताक्षर किए, जबकि अठारह सौ एक में वेलेजली ने अवध के नवाब को इस संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य किया। बात समझ में आ रही है? तो सहायक संधि किसी भी राज्य की संप्रभुता को छीनने वाला दस्तावेज था। तो सबसे पहले मैंने आप लोग को बताया सत्रह सौ अट्ठानवे में इसको स्वीकार किया हैदराबाद के निजाम ने। किसने किया यहाँ पर? हैदराबाद के निजाम ने सबसे पहले सत्रह सौ अट्ठानवे में इसको स्वीकार किया सहायक संधि को। सत्रह सौ निन्यानवे में आपका दूसरा राज्य बना मैसूर, जिसने इसको स्वीकार किया मैसूर। और उसके बाद हम बात करेंगे अठारह सौ एक में। अठारह सौ एक में अवध के नवाब ने भी इस संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य किए गए। तो आपका यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? हैदराबाद तो ऑप्शन में दिया नहीं गया है। नंबर टू पर आपका जो मैसूर दिया गया है यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि नंबर वन पे आपका ये है, नंबर टू पे ये है, नंबर तीन पर ये है। तो अकॉर्डिंग टू द ऑप्शन हमारा सही जवाब हो जाएगा मैसूर। ओके ना? तो यहाँ पर आपसे दूसरा प्रांत पूछ रहा है, तो दूसरा प्रांत आपका था मैसूर था। इसके बाद बढ़ेंगे आगे। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है वह कौन सा स्थान है जहाँ पर अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई थी? भाई बाकी लोग कहते हैं क्लास को शेयर कीजिए, सभी लोग दबाकर क्लास को लाइक करते रहिए, क्लास को शेयर करते रहिए, जिससे कि इस क्लास का लुत्फ जो है सभी लोग उठा सकें। किस तरीके से आप लोग के एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन हैं, मैं one by one day by day आपको कंप्लीट कराऊँगा और इस बार आपका पैट में सिलेक्शन जरूर होगा, आप पैट एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। इसके लिए आप डेली बेस पर क्लास को अटेंड कीजिए और समय से क्लास को देखने के लिए telegram group को ज्वाइन जरूर कीजिएगा। telegram group को ज्वाइन करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है। और सुबह सात बजे CRENT AFFAIRS की क्लास होती है BSA गवर्नमेंट जॉब न्यूज पर। आप जाकर अपने सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि वहां पर आपको मैंने आज जो क्लास प्रोवाइड कराई है वहां डेली आपको मॉर्निंग में सात बजे क्लास मिलेगी, उस क्लास में रेगुलर रहिएगा, क्योंकि पैट एग्जाम में दस क्वेश्चन आएंगे CRENT AFFAIRS के, समझ रहे हैं आप लोग, तो वो वहीं से मिलेंगे।
तो कौन सा स्थान है जहां अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई थी? आपका राइट आंसर हो जाएगा रंगून। तो जिन दोस्तों का भी आंसर रंगून आ रहा है तो बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। वैदिक देवता इंद्र किसके देवता हैं? वैदिक देवता इंद्र जो है वो किसके देवता हैं? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वर्षा और चक्रवात के। ओके, तो वैदिक देवता जो इंद्र है वो किसके देवता है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा वर्षा व चक्रवात के। अच्छा, अगला क्वेश्चन आप लोग बताइए, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के पहले, दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के पहले वायसराय को गांधी जी का 11 सूत्रीय चेतावनी पत्र दिया गया था। तो इन चेतावनियों के संदर्भ में क्या सही है ये आप लोग बताइए। मैं आप लोग के सामने चार विकल्प प्रस्तुत करता हूं, number one, number two, number three, ये तीन बातें हैं और ऐसे तीन बातों में आपको क्या लगता है भाई साहब सही जवाब क्या होगा, बताइए साथियों। तो मेरे परम दोस्तों राइट आंसर एक और दो, दो और तीन, एक और तीन या एक दो और तीन। हाँ देखिए दोस्तों, अगर हम सिक्स क्वेश्चन की बात करेंगे, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो कि 1930 और 31 में प्रारंभ करने से पूर्व गांधी जी ने सरकार से एक बार फिर से समझौता करने का प्रयास किया और गांधी जी ने यंग इंडिया में एक लेख प्रकाशित करके सरकार के समक्ष 11 सूत्रीय मांगे रखी। इन मांगों को स्वीकार अथवा अस्वीकार करने के लिए 31 जनवरी 1930 ईस्वी तक का समय दिया गया, जो सरकार के द्वारा अस्वीकार कर दिया गया था। तो 11 सूत्रीय मांग में था कि भू राजस्व में 50% की कमी की जाए, राजनैतिक कैदियों को रिहा करना, डाक आरक्षण बिल को पास करना, नमक कर समाप्त करना और नमक पर सरकारी एकाधिकार समाप्त किया जाए। पांचवा पॉइंट था आप लोग का तटीय यातायात, तटीय यातायात रक्षा विधेयक पास किया जाए, रक्षात्मक शुल्क लगाए जाने और विदेशी कपड़ों का आयात पर नियंत्रण किया जाए, रुपए की विनिमय दर को घटाकर एक शिलिंग चार पेंस की जाए, सिविल सेवाओं और सेना के व्यय में 50% की कमी की जाए, नशीली वस्तुओं के विक्रय पर पूर्ण रोक लगाई जाए, सीआईटी विभव पर सार्वजनिक नियंत्रण हो और उसे खत्म कर दिया जाए, शस्त्र कानून में परिवर्तन किया जाए तथा भारतीयों को आत्मरक्षा हेतु हथियार रखने का लाइसेंस दिया जाए। तो ये 11 सूत्र थे जो मैंने आज आपको बताए हैं। तो ऐसा मुझे देखकर लग रहा है कि भाई रुपया डॉलर, डॉलर तो उस टाइम फिलहाल पता नहीं, लेकिन ये वाला बिल्कुल राइट है कि भाई साहब भू राजस्व में 50% कमी की जाए, ऐसा 11 सूत्री मांगों में इसका वर्णन किया गया है। जो भी हमारे राजनीतिक कैदी हैं इनको भाई साहब रिहा किया जाए। तो जहां तक इस सवाल की बात है तो मुझे लगता है, और जो मैंने आपको बताया है, जो 11 मैंने मेन इंपॉर्टेंट जो आप लोग को मांगे बताई हैं, यही हैं 11 सूत्रीय मांगे जो महात्मा गांधी जी के द्वारा यहाँ पर सरकार को दी गई थी। तो दूसरा और तीसरा बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्लास अगर आपको अच्छी लगे, पसंद आए तो प्लीज़ क्लास को लाइक जरूर कीजिएगा, क्लास को शेयर करते रहिए, मिलकर आप सभी लोग सपोर्ट करते रहिए। अगला क्वेश्चन है, चौरा चौरी की घटना जिसके कारण गांधी जी को अपना असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा। ओके, तो इसके विषय में आप लोग बताइए। हाँ, देखते हैं आप लोगों में से कौन बताएगा कि आपका सही जवाब क्या हो जाएगा। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गोरखपुर। तो चौरा चौरा चौरी जो कांड हुआ था जिसके कारण गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन बंद किया, तो ये है आपका गोरखपुर का है। तो आपका सही जवाब ये घटना है गोरखपुर की, ठीक है ना, गोरखपुर। इसके अलावा हम लोग बढ़ेंगे आगे। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, the story of my experiments with truth, सत्य के साथ मेरे प्रयोग। इसका मतलब क्या है दोस्तों? सत्य के साथ मेरे प्रयोग। इसके लेखक हैं मोहनदास करमचंद गांधी। यह गांधी जी की आत्मकथा है और यह आत्मकथा उन्होंने किस भाषा में लिखी थी? यह आत्मकथा गांधी जी के द्वारा गुजराती, गुजराती भाषा में लिखी गई थी। कैम छो, ठीक है ना, मजा महा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गुजराती। और ये है महात्मा गांधी जी की the story of my experiment truth, तो ये है इनकी ऑटोबायोग्राफी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आप लोग को दिया गया है, मुक्त भारत समाज की स्थापना किसने की थी? डू you know something? इस विषय में आप लोग को कुछ मालूम भी है? Who found, uh, who founded the Free India Society? तो मुक्त भारत समाज की स्थापना वीर सावरकर जी ने की थी जब वे छात्र थे और इंडिया हाउस में रहते थे। उस समय अंग्रेजों से भारत को स्वतंत्र कराने के लिए क्रांतिकारी दलों का गठन किया गया, उसमें ये प्रमुख थे और इन्होंने सविनय भारत तथा मुक्त भारत समाज जैसी संस्था की स्थापना की। तो आपका सही जवाब हो जाएगा वीर सावरकर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, वर्ष 1905 में बंगाल के विभाजन के दौरान भारत के वायसराय कौन थे? Lord Curzon, Lord Elgin second, Lord Minto, Lord Hardinge. देखिए दोस्तों, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आप लोग का यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? बंगाल विभाजन। हम्म, तो टेंथ क्वेश्चन का सही जवाब होगा लॉर्ड कर्जन। तो उस टाइम भारत का वायसराय कौन था? तो उस टाइम वायसराय था कर्जन। कौन था? कर्जन था। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, आप सभी लोग देखिए क्लास को लाइक करते रहिए। बाकी लोग भाई कितने रह गए? क्लास को सभी लोग लाइक जरूर कीजिएगा, क्लास को शेयर करते रहिए, मिलकर आप लोग सपोर्ट करते रहिए। तेज हवाओं के द्वारा किस प्रकार की मिट्टी उड़कर आती है और जमा हो जाती है, बताइए। हाँ, तो आपका सही जवाब हो जाएगा सैंडी सॉइल, बालुई मिट्टी। बालुई मिट्टी में रेत बालू की मात्रा जो है अधिक पाई जाती है और ये मिट्टियाँ तेज हवाओं के द्वारा एक स्थान से उड़कर दूसरे स्थान पर जमा हो जाती हैं। तो आपका सही जवाब हो जाएगा बालुई मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, आइए और आप लोग बताइए।
वेनिस शहर जो कि नहरों और पुलों से युक्त है, निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? ये जो वेनिस है आपका वेनिस, ये इटली का एक प्रमुख नगर है जो कि नहरों और पुलों से युक्त है और इसे नहरों का शहर के नाम से भी जानते हैं। तो ये इटली में है और वेनिस को जो है नहरों का शहर, नहरों का शहर उपनाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज बताएंगे, सर्वाधिक वर्षा, वार्षिक वर्षा कहाँ होती है? Where does the maximum annual rainfall occur? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो दिए गए विकल्पों में सर्वाधिक वार्षिक जो है वर्षण ये अमेजन बेसिन में होता है। ये जो आप लोग का है ना प्रेसिपिटेशन, तो प्रेसिपिटेशन जो है आप लोग का अमेजन बेसिन में होता है। यहाँ औसतन वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर होती है और यह जो है आपका बेसिन विषुवत रेखीय प्रदेश में पड़ता है। यहाँ पर वर्ष भर वर्षण होता रहता है। ओके, तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? अमेजन बेसिन। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer. Very good class, बहुत बढ़िया। अब बढ़ेंगे आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, इसको बताइए दोस्तों। दुनिया को, ठीक है ना, समय क्षेत्रों में बांटा गया है, तो समय क्षेत्र की कुल संख्या कितनी है? पूरी दुनिया को 24 समय क्षेत्र में बांटा गया है। भारत में केवल एक समय क्षेत्र है और वर्तमान में सर्वाधिक समय क्षेत्र जो है टाइम जोन, ये फ्रांस के पास है, टोटल 12। तो टोटल जो है यहाँ पर 24 समय क्षेत्रों में बांटा गया है। भारत में केवल एक समय क्षेत्र है, ओके ना, जबकि फ्रांस के पास सबसे ज्यादा है, करीब करीब 12 जो है समय क्षेत्र हैं। इसको बोलते हैं टाइम जोन। तो फ्रांस के पास टाइम जोन की कुल संख्या जो है 12 है। ओके, अब बढ़ेंगे आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको देखेंगे। तो मेरे सभी प्यारे मित्रों, अब देखेंगे कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विज्ञान के। आपको पता होगा कि आपके सिलेबस में 5 क्वेश्चन आएंगे विज्ञान से। विज्ञान में केवल आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो पढ़ना है, PCB, physics, chemistry, bio. Negative marking है वन बाई फोर की, तो ध्यान से पढ़िएगा, गलती मत कीजिएगा, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग में आपका नंबर कम नहीं होना चाहिए। तुक्के का प्रयोग कर नहीं सकते, अपनी तैयारी को बिल्कुल सॉलिड कीजिए और देखिए किस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। ये है संभावित प्रश्न। तो पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? तो देखिए दोस्तों, पीडियाट्रिक्स जो है ये शिशु रोग का इसमें अध्ययन करते हैं, इसमें बच्चों से संबंधित, ठीक है ना, इसके विषय में जानते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पीडियाट्रिक्स, यानी कि शिशु रोग से संबंधित है। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer. Very good class. Litmus विलयन एक बैंगनी रंग का रंजक होता है जिससे ये प्राप्त किया जाता है रीशिया, फ्यूनेरिया, लाइकेन, हाइड्रेजिया।
तो दोस्तों अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आप लोगों को क्या लगता है कि इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? लाइकेन। लाइकेन थैलोफाइटा प्रकार की वनस्पति है जो कवक और शैवाल दोनों से मिलकर बनती है। लाइकेन शब्द का सबसे पहले प्रयोग ग्रीक वनस्पति शास्त्री थियोफ्रेस्टस ने किया और लाइकेन का जो अध्ययन है लाइकेनोलॉजी कहलाता है। और प्रयोगशाला में प्रयुक्त होने वाला लिटमस पेपर जो है ये रोसेला नामक लाइकेन से प्राप्त किया जाता है और ये जो है आपका लिटमस जो है विलियन बैंगनी रंग का रंजक होता है जिसे लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। तो ऐसे में आपका राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे परम साथियों लाइकेन। क्वेश्चन की भावनाओं को समझिए, क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, क्या आपको जवाब देना है। आप लोगों में से कई सारे लोग तुक्के का प्रयोग करते हैं, लेकिन इससे भी आपको नेगेटिव मार्किंग में जो है कोई लाभ मिलने वाला नहीं है। इसलिए बिल्कुल सॉलिड तैयारी कीजिए, चीज़ों को समझिए किस तरीके से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, इसको समझेंगे। Why which of the following process does water change from liquid state to gaseous state? निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया के द्वारा जल जो है तरल अवस्था से गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा बताइए। हाँ दोस्तों देखिए, पादपों के वायवीय भागों के द्वारा जल जो है, जल का वाष्प के रूप में बाहर निकलना बाष्पोत्सर्जन कहलाता है और यह प्रक्रिया जिसमें तापमान के द्वारा जल गैस अवस्था में प्रदर्शित होता है, इस प्रोसेस को बोलते हैं वेपोराइजेशन, आई मीन वाष्पीकरण। ओके, तो ऐसे में आप लोग का क्या होगा राइट आंसर? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो मेरे सभी दोस्तों बिल्कुल ध्यान से पढ़िए, आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इवेपोराइजेशन एंड ट्रांसपायरेशन, वाष्पीकरण और वाष्पोत्सर्जन होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer. Very good class, बहुत बढ़िया। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ पा रहे होंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। देखिए आपके मैथ में, आपके एग्जाम में मैथ के भी कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पांच क्वेश्चन पेपर में आएंगे, लेवल बहुत टफ नहीं रहेगा। लेवल इसलिए मैं टफ नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि आपके एग्जाम में केवल प्रारंभिक गणित आएगी, जिसमें किस तरीके से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, कौन-कौन से टॉपिक होंगे, मैं उन सभी टॉपिक को आपको रिवाइज कराऊंगा, डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कराऊंगा और ऐसे ही मैं डेली आपको कंप्लीट मॉक पेपर के माध्यम से सब कुछ कंप्लीट कराने वाला हूं। बस आप इस क्लास में रेगुलर रहिएगा। यहां से आप लोग का जो है बिल्कुल 101% श्योर है कि आप लोग का जो है पैट का एग्जाम क्वालिफाई जरूर हो जाएगा। तो जब तक तोड़ेंगे नहीं दोस्तों तब तक छोड़ेंगे नहीं, तो लगे रहिए, डटे रहिए, अड़े रहिए, जीत और जी, जीत जो है सिर्फ और सिर्फ आप लोग की होगी। तो बस पढ़ते रहना है, समझते रहना है। अब 256 की पावर दे रखा है 0.16, 256 की पावर दे रखा है 0.09, 256 को मैं लिख सकता हूं 2 की पावर 8। भाई साहब लिख सकते हैं, क्यों? दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह, दूनी बत्तीस, दूनी चौसठ, दूनी एक सौ अट्ठाईस, दूनी दो सौ छप्पन। तो 2 की पावर 8 की पावर दे रखा है 0.16 इंटू इधर दो की पावर आठ की पावर हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो नाइन हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? ओके, मैंने पॉइंट हटाया, नीचे सौ बढ़ा लिया, मैंने पॉइंट हटाया, नीचे सौ बढ़ा लिया। अब मल्टीप्लाई कर लेंगे तो भाई साहब यहाँ पर आपका कितना बचेगा, तो मैं इसको सोलह की मल्टीप्लाई आठ से मैं अगर करूँगा यहाँ से, और इधर भी मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ यहाँ पर आठ के नौ से, तो कितना हो जाएगा? तो मेरे सभी दोस्तों ये मेरा हो जाएगा समथिंग एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, क्योंकि पावर की पावर मल्टीप्लाई हो जाती है, तो सोलह अट्ठे तो ये आपका हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस बटे सौ आ जाएगा, इंटू यहाँ पर आपका आठ ने बहत्तर, तो बहत्तर बटे सौ आ जाएगा। ओके दोस्तों मैंने मान लिया। अब आप लोग देखिए दोस्तों इस तरीके से आप लोग का यहाँ पर क्या बचने वाला है, किस तरीके से आपका आंसर रहेगा समझिए। तो भाई साहब यहाँ पर आ जाएगा दो की पावर गुणा में घातें जुड़ती हैं तो एक सौ अट्ठाईस बटे सौ प्लस का सेवेंटी टू बटे सौ, तो ये हो जाएगा दो की पावर सौ है, एलसीएम ले लिया तो आठ और दो दस, सात तीन दस और एक और एक दो सौ, सौ दूनी दो सौ, तो दो की पावर दो बचेगा, और दो की पावर दो का मतलब है मेरे दोस्तों हमारा सही जवाब आ जाएगा चार। तो क्लास में हमारे जिन भी स्पेशल जो कैंडिडेट हैं, अगर आप डेली हमारे साथ प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो आपका पहले ही आंसर चार आ चुका होगा। मैंने देखा, मुझे देखकर अच्छा लगा कि जवाब आप लोग के बहुत स्पीड में आ रहे हैं। ऐसे ही भाई साहब पढ़ते रहिए, और क्लास जिन लोगों को भी पसंद आ रही है या जो भी क्लास में नए हैं, आप अपने दोस्तों को जोड़िए क्लास में, उनसे कहिए बीएसए पर जाइए, पढ़ाई कीजिए, मेहनत कीजिए, डेली प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करवाया जाएगा आप लोग को। यहाँ पर आप लोग की प्रैक्टिस सबसे बेस्ट तरीके से आप लोग की हो पाएगी। जिस तरीके से पेपर आएगा मैं उसी फॉर्मेट में मैं आपको डेली प्रैक्टिस कराऊंगा। बस आपको रेगुलर हो जाना है क्लास में। क्या हो जाना है? रेगुलर। और किसी भी क्लास को धोखे से भी मिस मत कीजिएगा, क्योंकि होता यही है जिस भी क्लास को मिस करोगे आपके पेपर में उससे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, फिर होगा क्या, नंबर कम होंगे। और नंबर मैं नहीं चाहता कि आप लोग के कम हो भाई, मेरिट में आप लोग को आगे बढ़ना है, क्योंकि इसके बाद आपका मेन एग्जाम होगा। मेन एग्जाम से पहले आपको प्री एग्जाम को क्वालिफाई तो करना पड़ेगा, और जिसमें सब कुछ आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है जो सब्जेक्ट आपका आएगा नहीं, सब कुछ पूछा जाएगा। अब पांच परिणामों का औसत है छियालीस, पहले चार परिणामों का औसत है पैंतालीस, तो पांचवा परिणाम क्या होगा बताइए। देखिए दोस्तों, तो पांच परिणामों का एवरेज आपको दिया गया है, कितना है, छियालीस है। ओके, तो छियालीस पंजे हो जाएगा पाँच छक्का तीस, पाँच चौक बीस, इक्कीस बाईस तेईस, दो सौ तीस लिख दिया मैंने, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। और पहले चार परिणामों का औसत है पैंतालीस, चार का औसत पैंतालीस दे रखा है, तो चार का मैंने पैंतालीस लिख लिया, यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार पंजे बीस, चार चौक सोलह, सत्रह अठारह, एक सौ अस्सी लिख लिया। तो पांचवा परिणाम क्या होगा, इसको घटा लीजिए, तो पांचवा परिणाम निकल के आएगा, जीरो में से जीरो गया तो जीरो बचेगा, तेरह में से आठ गया पांच बचेगा, एक एक जीरो। तो पांचवा परिणाम की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी, फिफ्टी आ जाएगी। बात समझ में आ रही है तो बोलेंगे हाँ हाँ, ठीक है ना। तो जिनका भी आंसर आ रहा है फिफ्टी तो बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, आइए देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, एक संख्या पचपन से उतनी ही बड़ी है जितनी कि वह सेवेंटी नाइन से छोटी है, तो संख्या ज्ञात कीजिए और बताइए कि आपका सही जवाब क्या होगा। एक संख्या पचपन से उतनी बड़ी है जितनी कि वह सेवेंटी नाइन से छोटी है, तो क्या लगता है आपको सही जवाब क्या होगा? देखिए पचपन से उतनी ही बड़ी है जितनी कि सेवेंटी नाइन से छोटी है, तो वह संख्या दोस्तों आपकी क्या हो जाएगी? तो नौ और पाँच चौदह हो गया, सात आठ पाँच तेरह बटे दो, दो दो ठीक है ना, दो छंग बारह एक तेरह, दो सत्ते चौदह, तो वह संख्या मेरी हो जाएगी सिक्सटी सेवन। तो अगर आप लोगों में से क्लास में किसी भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है सिक्सटी सेवन तो बिल्कुल राइट होगा, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो जिन दोस्तों का भी आंसर यहाँ पर सिक्सटी सेवन आ रहा है बिल्कुल राइट है, परफेक्ट है, that's a perfect answer is six seven. Okay, कोई दिक्कत, कोई टेंशन, कोई परेशानी, बस ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ध्यान से पढ़ते रहिए। अब आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है हिंदी। हिंदी की मैं बात करूंगा तो हिंदी में किस तरीके से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आप लोग की इस परीक्षा में। इत्यादि, इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है बताइए। इति प्लस आदि, क्या लिखा मैंने यहां पर, इति प्लस आदि। अब पहचान लो, देखिए दोस्तों छोटी ई प्लस आ मिलकर ई या, ई या क्या निकल रहा है, देखिए ई और आ, तो ई या निकल रहा है, ई या। तो जब ई और आ मिलकर या बन जाता है तो यहां पर आपकी संधि कौन सी हो जाएगी, तो ये किस संधि का एग्जाम्पल है, यण संधि। ओके, तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका इत्यादि शब्द में कौन सी संधि हो जाएगा, तो इत्यादि शब्द में जो आपकी संधि है आपकी यण संधि है। मैंने ये संधियां आपको पढ़ाई हैं। संधि तीन प्रकार की होती हैं, स्वर्ग संधि थी ना, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। अब स्वर में आपके पांच प्रकार होते हैं, कौन कौन से आपके होते हैं, जैसे अगर मैं बताऊं तो दीर्घ हो गया आप लोग का, वृद्धि हो गया, दीर्घ स्वर संधि, वृद्धि संधि, ठीक ना, गुण संधि, यण संधि और अयादि संधि, ये पांच प्रकार आपके ये हो गए। इसी में से क्वेश्चन मिलेगा, बहुत टफ नहीं आने वाला है, लेकिन क्वेश्चन का जो लेवल है वो अच्छा रहेगा, स्टैंडर्ड पेपर आएगा। और अगर आप ध्यान से नहीं पढ़ेंगे हर सब्जेक्ट पर, अगर आपने हर सब्जेक्ट पर बराबर बराबर ध्यान नहीं दिया तो ऐसे में आपके नंबर कम हो सकते हैं। लेकिन अगर आप डेली हमारे साथ प्रैक्टिस करेंगे तो मान के चलिए दोस्तों अस्सी से पिचासी नंबर आप लोग के कहीं नहीं गए, और अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ेंगे तो इससे भी ऊपर नंबर आप लोग के आएंगे। नाक का बाल होना, इस मुहावरे का मतलब क्या है?
बताइए। नाक का बाल बहुत ज्यादा प्रिय होना। देखिए नाक का बाल का मतलब होता है अधिक प्रिय होना, नाक का बाल का मतलब होता है अधिक प्रिय होना, ठीक है ना, नाक का बाल होना, संदेह है। तो नाक का बाल का मतलब होता है बहुत ज़्यादा प्रिय होना। तो एक तरीके से ये मेरी नाक का बाल है, बहुत प्रिय है मुझसे। तो जिन दोस्तों का भी आंसर सी आ रहा है तो बिल्कुल राइट होगा, वेरी गुड क्लास। जिसका ज्ञान इंद्रियों के द्वारा हो सके। अब मुझे बताएंगे, एक शब्द में उत्तर देना है आप सभी को, जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा हो सके उसे बोलते हैं गोचर। क्या बोलते हैं दोस्तों? गोचर बोलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है। अब आपको एक पूरा पैराग्राफ दे रखा है, एक आपको अनुच्छेद दे रखा है, एक गद्य खंड दे रखा है। इस गद्य खंड में पर्यावरण के ऊपर कुछ बात कही गई है और फिर इससे पांच क्वेश्चन बनेंगे। तो क्या आपको दिया गया है, सुनिएगा ध्यान से, मेरी बातों को सुनिएगा बिल्कुल गहराई के साथ, इस भावनाओं को समझिएगा। तो पर्यावरण के प्रति गहरी संवेदनशीलता प्राचीन काल से ही मिलती है। तो दोस्तों आप लोग को मैं बताना चाहूंगा कि पर्यावरण के प्रति गहरी संवेदनशीलता प्राचीन काल से ही मिलती है। अथर्ववेद में लिखा है भूमि माता है और हम पृथ्वी की संतान है। एक स्थान पर यह भी लिखा है कि हे पवित्र करने वाली भूमि, हम कोई ऐसा काम ना करें जिससे तेरे हृदय को आघात पहुंचे। हृदय को आघात पहुंचाने का यह मतलब है कि पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र के साथ क्रूर छेड़छाड़। हमें प्राकृतिक संसाधनों के अप्राकृतिक और असीमित दोहन से बचना होगा। आज आवश्यकता इस बात की है कि पृथ्वी के तमाम राष्ट्र जलवायु परिवर्तन के गंभीर खतरे को लेकर आपसी मतभेद भुला दें और अपनी अपनी जिम्मेदारी ईमानदारी से निभाएं, ताकि समय रहते सर्वनाश से उबरा जा सके। विश्व विनाश से निपटने के आ, विश्व विनाश से निपटने के लिए सामूहिक और व्यक्तिगत प्रयासों की आवश्यकता है कि हम मिलजुल कर काम करें, एक साथ काम करें और इस दिशा में आंदोलन भी हो रहे हैं। तो अरण्य रोदन के बदले अरण्य संरक्षण की बात हो रही है। सचमुच हमें आत्मरक्षा के लिए पृथ्वी की रक्षा करनी होगी। भूमि माता है और हम सब उसकी संतान, तो इस कथन को चरितार्थ करना होगा। तो दोस्तों हम पृथ्वी की संतान है, इसमें हम का मतलब क्या है? संसार के सभी लोगों से, या हम सभी नागरिकों से, या एक खास देश के लोग से, या हम भारतवासी से? आइए अब इसी तरीके से पेपर में आपकी कहानी होगी, उस कहानी से क्वेश्चन बनेंगे जिसका जवाब आपको बताना होगा। इसमें हम का मतलब है जितने भी इस दुनिया में रहने वाले लोग हैं, जो इस पृथ्वी पर रहते हैं, संसार के सभी लोग। भाई ऐसा थोड़ी ना ये धरती केवल आपकी है या हमारी है, हम सबकी है ना। हम पृथ्वी के संतान हैं तो हमें ख्याल रखना पड़ेगा ना सबको। तो जितने भी संसार के लोग हैं सभी लोगों से इसमें मतलब है, हम का मतलब है सभी से।
पर्यावरण एक शब्द आया, पर्यावरण का संधि विच्छेद कीजिए, परि प्लस आवरण। पर्यावरण क्या होता है आपका? परि प्लस आवरण। इसमें संधि दोस्तों कौन देखिए हमारा, देखिए ई और आ मिलकर क्या बनना, या बन रहा है, तो इसमें कौन सी संधि होगी? अभी मैंने आपको पढ़ा ई या, या बनना यड़ हो जाएगा। तो परि प्लस आवरण, तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer. Very good class, आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, ऐसे ही प्रयास करते रहिए, मेहनत करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, हम प्रकृति के हृदय को आघात पहुंचाते हैं यदि हम क्या करें, बताइए। देखिए दोस्तों, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे कि हम प्रकृति के हृदय को आघात पहुंचाते हैं, ऐसे में आपका सही जवाब होगा अगर हम पारिस्थितिकी से छेड़छाड़ करते हैं तो। क्लियर हो रही बात? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। सर्वनाश से उबरा जा सके, उबरने का मतलब क्या होता है कि हम इस सर्वनाश से बच सकते हैं, उबर सकते हैं। तो आइए मैं इस विषय में आप लोगों को इस संबंध में कुछ बताना चाहूंगा, तो बिल्कुल ध्यान से समझते रहिए। 44 बचना होता है, सर्वनाश से बचा जा सके, उबरना का मतलब होता है बचना। ऐसे क्वेश्चन बनेगा आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, गद्यांश में चारितार्थ करने का मतलब क्या होता है? जैसे अभी आपने पढ़ा होगा एक कहानी, अभी ये पूरा एक गद्यखंड था कि भाई भूमि माता है और हम उसकी संतान, इस कथन को चारितार्थ करना होगा। तो चरितार्थ करने का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों चरितार्थ करने का मतलब क्या होता है बताइए। गद्यांश में चरितार्थ करने का उल्लेख है, इसका मतलब आपको मैं बताता हूं। आपका इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, सिद्ध करना। इस बात को सिद्ध करना होगा धरती हमारी माता है और हम सब उसकी संतान, सिद्ध करना, चरितार्थ सिद्ध करना। इसके बाद इंग्लिश में भी कुछ बेसिक क्वेश्चन रहेंगे, बहुत टफ नहीं आने वाला, बस ध्यान से पढ़ते रहिए। Change the following verb into noun approve. तो दोस्तों इसको जो है आप लोग को चेंज करना है, change the following verb into noun. तो अप्रूव को कैसे नाउन में कन्वर्ट करेंगे आप लोग बताइए। देखते हैं आप लोगों में से कौन बताएगा सही जवाब। तो after changing the following verb into noun that is approve, it will be approval. तो अप्रूवल जो वर्ड आपके सामने आपको दिया गया है दैट्स अ नाउन, ये एक नाउन है, संज्ञा है। बाकी आप लोग का अप्रूव, अप्रूव्ड, अप्रूविंग, अप्रूवेज, तो ये सब क्या आप लोग के दैट्स अ वर्ब के अलग अलग फॉर्मेट हैं, कोई ई एस में है, कोई सेकंड फॉर्म में है, कोई I N G के फॉर्मेट में है। लेकिन अप्रूवल जो वर्ड आप लोग का है दैट्स अ नाउन फॉर्मेट, तो आपका सही जवाब हो जाएगा नाउन।
रीजनिंग की अगर हम बात करेंगे, रीजनिंग में किस तरीके से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो आइए देखते हैं। आपको एक क्वेश्चन दिया गया बहुत ही शानदार, जानदार और धमाकेदार है। समझ में आ रही है आपको बात? यदि निम्नलिखित शब्दों को सार्थक क्रम में रखा जाए तो एक तर्क संगत क्रम बनेगा। क्या बनेगा? सजा है, जेल है, गिरफ्तार है, अपराध है, न्याय है। क्या लगता है आपको? सबसे पहले जैसे मान लीजिए किसी ने कोई अपराध कर दिया, सबसे पहले होगा अपराध। अपराध करने के बाद होगा वो व्यक्ति गिरफ्तार। गिरफ्तार होने के बाद उसकी पेशी होगी न्याय में, फिर न्याय होगा कि मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए, इसके साथ क्या सलूक किया जाए, न्याय होगा। न्याय होने के बाद सजा मिलेगी, ठीक है ना, चाहे उम्र कैद चाहे फांसी, सजाए मौत, तो ये मिल गया। और सजा होने के बाद फिर ये जेल में रहेगा, उसके बाद जो सलूक किया जाएगा वो आगे पता नहीं, तो आगे पिक्चर के बाद the end लग जाएगा, उसके बाद क्या होता है पता नहीं, ओके ना। तो पहले अपराध होता है, फिर गिरफ्तारी होती है, फिर न्याय होता है, फिर सजा मिलती है, उसके बाद जेल होती है, जेल के बाद जो अच्छा लगे वो होता रहता है। तो आपका सही जवाब होगा four three five one two. आपका इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा four three five one two. That's a perfect answer is option number B, that's a correct answer. Okay, next question please. A B C D और ई पांच नदियां हैं। ए बी की अपेक्षा छोटी है परंतु ई से बड़ी है। सबसे बड़ी है, कौन सबसे बड़ी है? समथिंग इज मिसिंग, कुछ ना कुछ तो इसमें जो है मिसिंग है, तो परंतु ई से बड़ी है, ओके ना, परंतु ई से बड़ी है और सी सबसे बड़ी है। मैंने कहा था ना इसमें कुछ ना कुछ मिसिंग होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि सबसे बड़ी कौन है, सी सबसे बड़ी है। यदि डी बी से कुछ छोटी और ए से कुछ बड़ी हो, यदि डी बी से कुछ छोटी और ए से कुछ बड़ी हो तो बताइए भाई साहब सबसे छोटी नदी कौन सी है? देखते हैं आप लोगों में से कौन बता पाएगा सही जवाब क्या होगा। तो सबसे पहले देखिए सी तो आपकी सबसे बड़ी है, इससे बड़ी कोई नहीं है। ए बी की अपेक्षा छोटी है, अब जो ए है ये आपका बी की अपेक्षा छोटी है ए, तो ए हमारा बी से छोटा हो गया, परंतु ई से बड़ी है, ओके ना। परंतु दोस्तों ये जो है आप लोग का ई से बड़ी है, तो ए हमारा जो हो गया वो ई से बड़ी हो गई। तो जो ए है वो बी से छोटा है लेकिन ई से बड़ा है, सी सबसे बड़ा है, डी जो है वो बी से कुछ छोटा है लेकिन ए से बड़ा है। तो जो डी है ये आपका बी से तो छोटा है लेकिन ए से बड़ा है, तो ये हो गया। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस क्रम में सबसे छोटी जो नदी होगी ये कौन सी हो जाएगी, ई हो जाएगी। तो अगर क्लास में आप लोगों में से किसी का भी अगर आंसर ई आ रहा है तो बिल्कुल राइट है। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया कर पा रहे हैं आप लोग, शाबाश मेरे शेरों, तो सी ग्रेट हो। तो जिन दोस्तों का भी आंसर ई आ रहा है तो बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया।
तो इस प्रकार दोस्तों आप लोग का राइट आंसर यहाँ पर आ गया है ए, ठीक है ना। अब देखिए आप लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, इसको देखेंगे। देखिए रीजनिंग के बाद आती है करंट, ओके। तो करंट में क्या-क्या पूछा जाने वाला है आप लोग के परीक्षाओं में, वो मैं आप लोग के साथ में डिस्कस करूंगा, तो बिल्कुल ध्यान से देखिए और बताइए। भारत के द्वारा किस वर्ष तक सड़क दुर्घटना में होने वाली मौतों को शून्य करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? 2030, 2032, 2028 या फिर 2035। तो देखते हैं आप लोगों में से कौन बताएगा कि आपका सही जवाब क्या होगा। तो भारत के द्वारा 2030 तक, 2030 तक सड़क दुर्घटना में होने वाली मौतों को शून्य करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। तो भारत ने 2030 तक कहा है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 2030। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। तो मेरे प्यारे मित्रों, अब आप लोग को बताना है कि किस राज्य सरकार ने जनजातीय बच्चों को उनकी मातृभाषा में पढ़ाने के लिए नमत बसई कार्यक्रम चलाया है, बताइए। हाँ, तो किस राज्य सरकार ने जनजातीय बच्चों को उनकी मातृभाषा में पढ़ाने के लिए नमत बसई कार्यक्रम चलाया है? तो ऐसे में आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी है केरल। ओके, अगर आपका आंसर केरल आया है, शाबाश। अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्र सरकार तीनों सेनाओं को मजबूती प्रदान करने के लिए किस जगह पर एयर डिफेंस कमांड की स्थापना कर सकती है? ए, बी, सी या फिर डी। कम ऑन एवरीवन, क्लास को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। तो दोस्तों अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सभी लोगों को बताना है कि केंद्र सरकार तीनों सेनाओं के लिए, तो केंद्र सरकार तीनों सेनाओं के लिए मजबूती प्रदान करने के लिए किस जगह पर एयर डिफेंस कमांड की स्थापना कर सकती है? 63 आपका सही जवाब हो जाएगा प्रयागराज। तो जिन दोस्तों का भी आंसर प्रयागराज आ रहा है तो बिल्कुल राइट होगा, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो अगर आपका आंसर प्रयागराज आ रहा है तो बिल्कुल करेक्ट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो अगर आप लोग का आंसर प्रयागराज आ रहा है तो बिल्कुल राइट है, ओके। तो जिन दोस्तों का भी आंसर प्रयागराज आ रहा है बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आप लोग को दिया गया है, इसको बताइए। <clears throat> देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आप लोग को दिया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोग के सामने है, शशि कुमार मधुसूदन। तो दोस्तों अब अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा, शशि कुमार मधुसूदन, शशि कुमार मधुसूदन चित्रे का निधन हो गया, वे क्या थे? वे आप लोग के चित्रकार थे, एस्ट्रोफिजिस्ट थे, इतिहासकार थे या फिर गायक थे? तो ये आप लोग को बताना है कि इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसको बताइए।
तो दोस्तों अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Come on everyone, A, B, C या फिर डी। तो आपका 64 अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा एस्ट्रोफिजिस्ट। तो जिन दोस्तों का अभी आंसर आ रहा है एस्ट्रोफिजिस्ट, बिल्कुल करेक्ट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो आपका सही जवाब हो जाएगा एस्ट्रोफिजिस्ट होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर। अब बढ़ेंगे आगे, अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, ध्यान दीजिएगा। Tata power Delhi distribution limited, Tata power, ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे मित्रों, Tata power Delhi distribution limited ने एन आधिकारिक ब्रांड शुभंकर का नाम क्या रखा है, इसको बताना है। हम्म, तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे Tata power Delhi distribution limited यानी कि दोस्तों आपका TPDDL, तो इसके आधिकारिक ब्रांड, इसके जो है आप लोग के आधिकारिक ब्रांड शुभंकर का नाम क्या है? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब क्या होगा? 65। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रोशनी। तो जिनका भी आंसर आ रहा है रोशनी आ रहा है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। अब बढ़ेंगे आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए साथियों। अब आपको बताना है भाई साहब, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, <clears throat> रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा विकसित देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल का नाम क्या है? पिस्तौल, नाइगर, सितारा, अश्मी या फिर आपका हो जाएगा नक्श हो जाएगा। ओके, तो क्या लगता है आप लोग को अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, डू you know, हाँ, what is the name of country's first indigenous machine pistol developed by defence research and development organisation? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे कि भाई पिस्तौल का नाम क्या है, 66 सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। आपका यहाँ पर सही जवाब हो रहा है अश्मी। ओके, तो जिन दोस्तों का भी आंसर अश्मी आ रहा है बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, इसको देखिए। तमिलनाडु के कोयम्बटूर, तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब क्या होगा, इसको देखिए। तमिलनाडु के कोयम्बटूर जिले में खोजी गई किस नई प्रजाति का नाम पश्चिमी घाट के पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट शिरुवानी के नाम पर रखा गया है? अब आप लोग मुझे बताएंगे कि आपका इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, बताइए। देखते हैं आप लोगों में से कौन बताएगा कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा, बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग के सामने आप लोग को दिया गया है। तमिलनाडु के कोयम्बटूर जिले में खोजी गई किस नई प्रजाति का नाम पश्चिमी घाट के पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट शिरवानी के नाम पर रखा गया है?
हाँ बिल्कुल सही बता रहे हैं आप लोग। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रूट फ्लाई। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? फ्रूट फ्लाई होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer. Very good class, बहुत बढ़िया। अब बढ़ेंगे आगे, अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। दोस्तों, पीरियड से संबंधित सभी प्रकार के उत्पाद के मुफ्त वितरण करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? क्या आप लोग जानते हैं? ये भी करंट का ही एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए और आप लोग बताइए, पीरियड्स से संबंधित सभी प्रकार के प्रोडक्ट को फ्री में बांटने का, बांटने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? हाँ, ए, बी, सी या फिर डी। 68। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा सही जवाब हो जाएगा बी है, स्कॉटलैंड है। तो जिनका भी आंसर स्कॉटलैंड आ रहा है तो बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। आपका इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा स्कॉटलैंड। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, दादूपुर रेलवे स्टेशन यूपी का नया नाम क्या रखा गया है? हाँ बताइए। यस, बिल्कुल आप सही बता पा रहे हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी है, माँ बारही देवी धाम स्टेशन। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को। तो अगर आपका आंसर आ रहा है 26 नवंबर आ रहा है तो बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब हो जाएगा 26 नवंबर, that's a perfect answer, very good class, बहुत बढ़िया। और अब आते हैं ग्राफ पर। देखिए आप लोग के एग्जाम में 20 नंबर में से 10 नंबर का ग्राफ आएगा, 10 नंबर की टेबल आएगी, तो 20 क्वेश्चन आएंगे, 10 क्वेश्चन आएंगे ग्राफ से, 10 क्वेश्चन आएंगे टेबल से। तो मैं आपको बताना चाहूँगा किस तरीके से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में आ सकते हैं, वो मैं आप लोग के साथ डिस्कस करना चाहूँगा। तो देखिए अब आप लोग समझिए आपका राइट आंसर क्या होगा। देखिए तो आपको एक डायरेक्शन दे रखा है निम्नलिखित चार्ट में। तो मेरे प्यारे दोस्तों निम्नलिखित चार्ट में पांच कंपनियां ए बी सी डी एवं ई, निम्नलिखित चार्ट में पांच कंपनियां आप लोग को दे रखी हैं, ए बी सी डी एवं ई की मांग और उनके उत्पादन को दर्शाया गया है। तो निम्नलिखित ग्राफ का अध्ययन कीजिए और प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो क्या लगता है आप लोग को सही जवाब क्या है, ये आपको बताना है। तो ये है दोस्तों आपकी मांग और ये है उत्पादन, ओके ना। तो ये है आप लोग की मांग है, तो ये उत्पादन है। तो अब देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन, इससे जो पूछा जा रहा है उस पर फोकस कीजिए आप लोग। देखिए यदि कंपनी ए, अगर कंपनी ए जो है किसी कंपनी के अधिशेष उत्पादन को खरीदकर अपनी मांग को पूरा करना चाहती है तो सबसे उपयुक्त कंपनी कौन सी है? अगर जो कंपनी ए वाली जो कंपनी है, ये वाली देखिए कंपनी ए है, ये जो है अधिशेष उत्पादन को खरीदकर, जो भी उत्पादन इसको खरीदकर अपनी मांग को पूरा करना चाहती है, ठीक है ना। ये इसका देखिए उत्पादन है और ये इसकी मांग है। अगर ये अपनी जो उत्पादन है ये जो है खरीद कर अपनी मांग को पूरा करना चाहती है तो इसके लिए कितना आवश्यक है? तो कौन सी कंपनी सही है? C D A B, C D A B, C C D A और बी। क्या लगता है आपको? 1800 इतना उत्पाद चाहिए इसको, 1000 उत्पाद चाहिए, 2700 उत्पाद चाहिए। क्या लगता है आपको यहाँ पर आपको लोगों का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा? तो कम ऑन एवरीवन, अब आप लोग मुझे बताएंगे दैट्स 81 इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। सबसे पहले मैं आप लोग को बताना चाहूंगा भाई साहब, जो कंपनी ए है इसकी डिमांड है 3000 और इसका जो प्रोडक्शन है वो 1500 है। आई I mean mean, इसके मांग और उत्पादन का अंतर कितना हो जाएगा? अगर मैं कंपनी ए की अगर मैं बात करूं तो इसका जो मांग है और जो उत्पादन है, ठीक है ना, तो मांग और उत्पादन का अंतर हो जाएगा 3000 माइनस का हो जाएगा 1500, तो बराबर आपका 1500 आ जाएगा। तो कौन सी कंपनी बेस्ट रहेगी? तो कंपनी डी वाली बेस्ट रहेगी। ऐसा क्यों है? तो ये किसके उत्पादन को खरीदेगी ताकि इसकी मांग पूरी हो जाए? तो कंपनी डी वाली, आप डी वाले को आप लोग अगर देख पा रहे होंगे तो डी वाले के पास दोस्तों क्या है, 2700 उत्पादन है और 1200 क्या है दोस्तों, इसकी मांग है। तो 2700 में से 1200 अगर मैं घटा दूं तो इसके पास कितना फ्री का प्रोडक्शन बचता है जो ये ए को दे सकता है? तो भाई जीरो जीरो सात में से दो गया पाँच, दो में से गया एक पंद्रह सौ। तो इस प्रकार आप लोग देख पा रहे होंगे, अगर हम कंपनी डी की बात करेंगे तो कंपनी डी में उत्पादन और मांग का जो अंतर आ रहा है वो 1500 आ रहा है, इसलिए ये इसके इक्वल है। तो सबसे बेस्ट कंपनी रहेगी इसके लिए डी वाली हो जाएगी। तो आपका यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? ये आप लोग का डी होगा, जो कि बिल्कुल राइट आंसर है। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। अब बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, ये रहा। अब देखिए दोस्तों, आप लोग का जो सेकंड क्वेश्चन आप लोग का है इसी ग्राफ से है। तो आपको क्या बताना है, यदि कंपनी सी की मांग का एक्स प्रतिशत कंपनी बी की मांग के बराबर है तो एक्स किसके बराबर होगा बताइए। अब कंपनी सी की मांग का एक्स परसेंट, ये है कंपनी सी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये आप लोग की कंपनी सी आपको दिख रही है और ये है कंपनी सी की मांग है यानी कि डिमांड जो कि 2500 है और कंपनी सी का जो उत्पादन है वो 1000 आपको दिया गया है। तो यानी कि मांग का एक्स परसेंट, डिमांड कितनी है 2500 है। तो यहाँ पर लिखेंगे भाई साहब कितना, कंपनी सी की जो डिमांड है वो है 2500, इसका कितना परसेंट, एक्स परसेंट, मैंने एक्स परसेंट लिख लिया। ये किसके बराबर है, कंपनी बी के डिमांड के बराबर है। अब कंपनी बी को देखिए, तो ये है कंपनी बी, ये है कंपनी बी जिसकी डिमांड कितनी है दोस्तों 600 है, तो ये बराबर है 600 के बराबर है, मैंने 600 के बराबर लिख दिया। तो एक्स का मान कितना होगा निकालते हैं।
तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका मेरे सभी दोस्तों सही जवाब क्या होगा? तो देखिए दोस्तों double zero double zero cancel, पच्चीस एकम पच्चीस, ठीक है ना, पच्चीस चौक सौ और छः चौक चौबीस, तो x बराबर आप लोग का राइट आंसर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर होगा इस क्वेश्चन का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए होगा इस क्वेश्चन का सही जवाब। इसी ग्राफ से एक और क्वेश्चन बनता है आप लोग के सामने, ध्यान से देखेंगे। यदि कंपनी डी का जो उत्पादन है कंपनी ए के उत्पादन का एच गुना है तो एच किसके बराबर होगा, ठीक है। अब कंपनी डी का जो प्रोडक्शन है वो कितना है, तो कंपनी डी को देखिए आप लोग, ये आपको दिया गया कंपनी डी, कंपनी डी का जो प्रोडक्शन है ये है सत्ताईस सौ है। अगर हम डी की अगर हम बात करेंगे तो इसका प्रोडक्शन कितना है, सत्ताईस सौ है, ओके ना, ये आपको दिया गया है। तो मैंने यहाँ पर लिख लिया भाई साहब, कंपनी डी का जो उत्पादन है ये आप लोगों ने लिख लिया सत्ताईस लिख लिया। अब ये कंपनी ए के उत्पादन का एच गुना है, ठीक है भाई, कंपनी ए के, तो यहाँ पर एच गुना है कंपनी ए के उत्पादन के, तो देख लेते हैं कंपनी ए का उत्पादन कितना है। तो कंपनी ए का जो उत्पादन आपको दिया गया ये पंद्रह सौ दिया गया, इसका उत्पादन आपको पंद्रह सौ दिया गया, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, पंद्रह सौ लिख लेंगे। तो आपको एच का मान ज्ञात करना है, सिंपल सी बात है। एच बराबर हो जाएगा, ये पंद्रह सौ नीचे जाएगा तो सत्ताईस सौ अपॉन में पंद्रह सौ, डबल जीरो डबल जीरो खत्म, तीन निम सत्ताईस, तीन पंजे पंद्रह, और <clears throat> सही जवाब मेरा दोस्तों क्या हो जाएगा, तो कितने गुना आ गया, तो h बराबर आ जाएगा पाँच एकम पाँच, पॉइंट लगाया, ठीक है ना, पाँच एकम पाँच चार बजा, पॉइंट लगाया जीरो बढ़ा लिया, पॉइंट लगा जीरो बढ़ाया, पाँच अट्ठे चालीस, तो वन पॉइंट एट गुना हो जाएगा। तो h की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो h जो है वो इसका मान क्या होगा, वन पॉइंट एट गुना हो जाएगा। तो सत्ताईस सौ जो है पंद्रह सौ का वन पॉइंट एट गुना के बराबर है, तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए आपका जो अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, इसको देखिए। पांचों कंपनियों को मिलाकर उनकी औसत मांग और उनके औसत उत्पादन में अंतर ज्ञात कीजिए। अच्छा, तो पांचों कंपनियों का निकालना है एवरेज डिमांड और एवरेज प्रोडक्शन। आइए निकालते हैं। पांचों कंपनियों की बात करी जा रही है अब, तो सब कुछ मैं इरेज कर रहा हूं और अब आप लोग बिल्कुल ध्यान से समझेंगे। तो पांचों कंपनियों की जो डिमांड है, इसकी तीन हज़ार है, इसकी छः सौ है, इसकी पच्चीस सौ, बारह सौ, तैंतीस सौ। तो पांचों कंपनियों का डिमांड की अगर हम बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो भाई देखिए तीन हज़ार और तीन चार पाँच, तो तीन दो पाँच हज़ार, पचपन सौ, पचपन सौ मैंने यहाँ पर लिख लिया। फिर ये दे रखा आपको देखिए छः सौ, बारह सौ, <clears throat> तो देखिए दोस्तों बारह और छः, तो बारह और छः तो आठ, अट्ठारह सौ, अट्ठारह उन्नीस बीस, ठीक है ना, अट्ठारह उन्नीस बीस और बीस और दिया गया आप लोग का, तो चालीस सौ आप लोग का ये हो जाएगा। तो जीरो जीरो पाँच पाँच चार नौ, तो ये मेरा कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ से अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूँगा, इन सबको अगर आप लोग जोड़ेंगे तो कुल मेरा जो मांग आ रही है, मांग वो कितनी हो जाएगी, दैट्स अगर मैं बात करूँ देखिए पंद्रह सौ, अट्ठारह सौ, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तीन हज़ार छः सौ, पच्चीस सौ, बारह सौ, तैंतीस सौ, तो ये हो जाएगा दस हज़ार छः सौ हो जाएगा, तीन हज़ार छः सौ, पच्चीस सौ, बारह सौ, तैंतीस सौ, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दस हज़ार छः सौ आ जाएगा। तो ये तो हो गया मेरा यहाँ पर डिमांड आ गई, डिमांड दस हज़ार छः सौ। अब इसका एवरेज निकालें तो एवरेज हो जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, एक बचा पाँच दूनी दस, जीरो का जीरो, इक्कीस सौ बीस आ जाएगा आप लोग का, इसका औसत आ जाएगा। अब बात करेंगे उत्पादन की। उत्पादन कितना है आप लोग का दोस्तों, पंद्रह सौ है, अट्ठारह सौ है, एक हज़ार है, सत्ताईस सौ है, बाईस सौ है। अब आप लोग इसको काउंट कीजिए, पंद्रह सौ, अट्ठारह सौ, हज़ार, सत्ताईस सौ, बाईस सौ, बानवे सौ, ठीक है ना। आप लोग इसको जोड़िए, फिर इसको डिवाइड कर लीजिए पाँच से, तो यहाँ पर आप लोग का कितना हो जाएगा, two eight zero, one four double zero, इसको जोड़िए। तो यहाँ पर अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूँगा तो जो दोनों की वैल्यू आई है उसका मैंने एवरेज निकाला, एवरेज निकालने के बाद उसका अनुपात निकालेंगे तो अनुपात कितना बचेगा, तो ये बचेगा, यहाँ पर अनुपातों का अंतर ज्ञात करना है टू एट जीरो। तो क्लास में जिन दोस्तों का भी आंसर आ रहा है दो सौ अस्सी, बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो वो मैंने निकाला यहाँ पर दस छः सौ, ये मैंने निकाला बानवे सौ, इनका अंतर निकाला एक बटा पाँच कर दिया, तो मेरा राइट आंसर कितना हो जाएगा, एट जीरो हो जाएगा। इसके बाद एक क्वेश्चन आप लोग का बनता है यहाँ पर रेशियो से कि भाई साहब आपको बताना है कि उत्पादन से अधिक मांग वाली कंपनियों का और मांग से अधिक उत्पादन वाली कंपनियों का अनुपात कितना होगा। ओके, तो आइए दोस्तों और आप लोग बताइए 85। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, उत्पादन से अधिक मांग वाली कंपनियां का मांग से अधिक उत्पादन वाली कंपनियों से अनुपात ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे उत्पादन से ज्यादा मांग किस किस कंपनी की है, देखिए दोस्तों इसका उत्पादन इतना है, देखिए दोस्तों आप लोग उत्पादन इतना है, मांग इतनी है, तो एक कंपनी ये हो गई। उत्पादन दोस्तों कहाँ पर दे रखा है, इसका उत्पादन इतना है, मांग इतनी है, तो उत्पादन से ज्यादा मांग दे रखी है। ऐसे ही उत्पादन इतना है, मांग इतनी दे रखी है, तो तीन कंपनियां ऐसी हैं जिनका उत्पादन से ज्यादा डिमांड होती है। ओके, और दूसरी बात पूछ रहा है मांग से ज्यादा उत्पादन, बिल्कुल ध्यान से। अब यहां पर कहां पर है ये वाला, देखिए दोस्तों यहां पर मांग से ज्यादा उत्पादन चल रहा है, यहां पर देखिए दोस्तों क्या मांग से ज्यादा उत्पादन चल रहा है। तो दो कंपनियां ऐसी हैं जहां पर भाई साहब डिमांड से ज्यादा तो वहां का प्रोडक्शन है।
तो इन दोनों का रेशियो पूछा है, तो दोनों का रेशियो भाई साहब कितना हो जाएगा, तीन अनुपात दो आ जाएगा। ओके, तो ये थे आप लोग के ग्राफ से क्वेश्चन। तो अगर आपका आंसर यहाँ पर आ रहा है तीन अनुपात दो, बिल्कुल राइट है। तीन कंपनी ऐसी हैं जिनकी डिमांड ज़्यादा है और दो कंपनी ऐसी हैं पांच में से जिनके जिनका प्रोडक्शन उत्पादन ज़्यादा है। ओके ना, तो ऐसे में आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा, तीन अनुपात दो होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer. Very good class, बहुत बढ़िया। इसके अलावा दोस्तों आपके पेपर में दोस्तों एक आएगी टेबल, ये तो ग्राफ था, दो टेबल आएंगे। मैं आज आप लोग के साथ एक टेबल डिस्कस कर रहा हूं, किस तरीके से टेबल से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे उनको देखेंगे, तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा और बताइएगा कि क्या होगा इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब। <clears throat> देखिए आपको यहां पर क्या दिया गया है, निर्देश ए बी सी डी और ई, और नगर के निवासियों के सिनेमा देखने संबंधी आदतों के बारे में एकक सर्वेक्षण के आंकड़े दिए गए। उनमें से स्तंभ एक में प्रत्येक नगर के उन दर्शकों का प्रतिशत को दर्शाया गया है जो हर हफ्ते में दो से कम फिल्में देखते हैं, और दूसरे स्तंभ में उन दर्शकों की कुल संख्या को दिखाया गया है जो प्रति सप्ताह दो या दो से ज़्यादा मूवी देखते हैं, तो उनकी टेबल आपको दी गई है। तो ये पांच शहर है A B C D E, और पहले वाले में आप लोगों का दोस्तों क्या है, आ, ये उनका परसेंटेज है जो आप लोग की दो से कम मूवी देखते हैं, और ये उन लोगों की संख्या है जो दो या दो से ज़्यादा मूवियाँ देखते हैं। तो ऐसे में पहला प्रश्न ये उठता है कि भाई साहब नगर सी में ऐसे कितने दर्शक हैं जो प्रति सप्ताह दो से कम फिल्में देखते हैं? तो नगर सी में ऐसे कितने दर्शक हैं जो भाई आ, प्रति सप्ताह नहीं हर हफ्ते दो से कम। अब दो से कम की बात हो रही है, सी वाला नगर है, तो आप मुझे बताइए <laughs> कि आपका यहाँ पर <coughs> सही जवाब क्या होगा, ट्राई कीजिए। देखिए दोस्तों अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की तो आप लोग इसको कैसे लगाएंगे बिल्कुल ध्यान से आप समझिएगा। सबसे पहले आपका देखिए पिचासी परसेंट दे रखा है, ठीक है ना, और आपको यहाँ पर बताना है संख्या में, तो मैंने यहाँ पर मान लिया पंद्रह परसेंट। <clears throat> ध्यान से देखिए समझिए, पंद्रह परसेंट जो बचे हुए लोग हैं जो दो से ज़्यादा मूवी देखते हैं, इनकी संख्या चौबीस सौ दे रखी है, क्योंकि ये हैं दो से कम वाले और ये हैं दो से ज़्यादा वाले। तो पंद्रह पिचासी परसेंट तो कम लोग देखते हैं, लेकिन पंद्रह परसेंट जो है वो दो से ज़्यादा मूवियाँ देखते हैं। लेकिन हमको वैल्यू पता है पंद्रह परसेंट की, जो कि चौबीस सौ है, तो हमें निकालना है पिचासी परसेंट। तो भाई दो से कम मूवी देखने वालों की संख्या कितनी है, तो पिचासी परसेंट बराबर पिचासी ऊपर, ठीक है ना, पंद्रह नीचे आ जाएगा, और ये आप लोग को चौबीस सौ दिया गया। अब आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिए, तो आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा, देखिए तो देखते हैं फिलहाल हमारा राइट आंसर क्या होगा। देखिए भाई तीन पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस, डबल जीरो, पाँच से मैंने इसको काटा है और पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, इसको और मल्टीप्लाई किया है यहाँ पर, ठीक है ना, सेवनटीन और एट, तो आपका इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा एक सौ छत्तीस डबल जीरो, तेरह हजार छः सौ लोग हैं।
तो भाई यहाँ पर हर हफ्ते में दो से कम मूवी देखने वाले जो लोग हैं वो कितने हैं? तेरह हजार छह सौ लोग हैं जो आप लोग के हर हफ्ते दो से कम मूवी देख लेते हैं। इसके अलावा दोस्तों इससे आपका दूसरा प्रश्न ये उठता है कि वह नगर कौन सा है? भाई साहब आप लोग को बताना है आखिरकार वह नगर कौन सा है जहां फिल्में देखने वालों की संख्या सबसे कम है। अब सबसे कम फिल्में कहाँ, कौन लोग देख रहे हैं, कौन सा शहर है? देखिए दोस्तों ये है चौबीस सौ, तीन हजार, चौबीस सौ, सत्ताईस सौ, आठ हजार और फिर इधर परसेंटेज रखा है साठ, बीस, पिचासी, पचपन और <clears throat> पचहत्तर। बताइए तो अगर इस टेबल को अगर आप लोग देखेंगे तो ये है दोस्तों आप लोग का सबसे कम, देख पा रहे होंगे आप लोग का ये केवल बीस परसेंट आप लोग को दिया गया है जहां पर सबसे कम आप लोग के लोग मूवी देखते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा नगर बी है। ओके, तो नगर बी आपको दिया गया, बाकी ये अस्सी परसेंट आप लोग को दिया गया, कुल मिलाकर सौ परसेंट आप लोग निकाल पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। देखिए बीस बराबर अगर आपका तीन हजार है तो जीरो जीरो मैंने यहाँ पर काट दिया, दो बराबर आपका आ जाएगा दो एक कम दो, दो पंजे डेढ़ सौ आ जाएगा। ओके ना, तो सौ बराबर आप लोग का कितना आ जाएगा, पंद्रह हजार हो जाएगा। बाकी सभी में इससे ज्यादा निकल के आएगा। जैसे अगर मैं साठ को उठाता हूँ यहाँ पर, साठ बराबर आप लोग का चौबीस सौ दिया गया, जीरो जीरो मैंने यहाँ पर काट दिया, छह छह चौबीस चालीस आ गया, तो ये चालीस हजार आ जाएगा। ओके ना, समझ में आ रहा है आप लोग को? तो इस तरीके से अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूंगा तो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी वाला, यानी कि सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। ऐसे ही आप लोग की अगर हम बात करेंगे, एक क्वेश्चन इसमें और है, इस सर्वेक्षण में शामिल किसी भी नगर में फिल्में देखने वालों की सबसे अधिक संख्या कितनी है? तो सबसे ज्यादा फिल्में दोस्तों संख्या देखने वाली कितनी ज्यादा है ये आपको ज्ञात करना है। देखना, देखते हैं दोस्तों आप लोगों में से कौन बताएगा। तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, एक एक शहर का डेटा निकालेंगे और देखेंगे आखिरकार जो हम लोग सर्वे करेंगे, इस सर्वे में हम लोग चेक करेंगे किसी भी नगर में फिल्में देखने वालों की सबसे अधिक संख्या है वो कितनी है। आइए ज्ञात करते हैं। तो इस टेबल को निकाल लिया, अब इस टेबल को बिल्कुल ध्यान से देखिए, समझिए और हर एक नगर का डेटा जो है इसको अलग-अलग निकालिए। तो जैसे कि हमारा ये दिया गया है साठ, तो साठ परसेंट अगर दो से कम है तो चालीस परसेंट जो है ज़्यादा हो जाएंगे, तो चालीस परसेंट की वैल्यू दे रखी है चौबीस, जीरो जीरो मैंने यहाँ पर काट दिया, चार एकम चार, चार छः चौबीस साठ आ जाएगा, तो सौ परसेंट की वैल्यू मेरी आ जाएगी छः हज़ार। तो टोटल इसमें छः हज़ार लोग देखने वाले हैं। अब बीस परसेंट अगर आपका दे रखा है तो अस्सी परसेंट आप लोग का ये वाला हिस्सा होगा, तो अस्सी परसेंट की वैल्यू दे रखी है आप लोग को तीन हज़ार दे रखी है, तो जीरो जीरो मैंने यहाँ पर काट दिया, और कुछ कटेगा यहाँ पर, आठ तिया चौबीस, साठ बचा, तो ये आप लोग का कैंसिल नहीं होगा, तो पॉइंट में समथिंग आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए तो अस्सी बराबर लिखा है मैंने यहाँ पर तीन हज़ार लिखा है, मैंने एक ये काट दिया, इसको काट दिया। अब भाई साहब अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूँ, यहाँ पर इसको चार से काट के देखते हैं, चार से कट जाएगा, चार दूनी आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंजे बीस, दो बराबर आप लोग का जो है पचहत्तर आ गया, तो पचास दूनी सौ, और इधर मेरा कितना आ जाएगा हमारे यहाँ से पचम पच्चीस, दो लगा हासिल, पाँच सत्ते पैंतीस, छत्तीस सैंतीस, तो ये मेरा आ जाएगा सैंतीस सौ पचास आ जाएगा। ये तो सबसे कम है, मैंने पहले ही आपको बताया ये हमारा सबसे कम है सैंतीस सौ पचास। अब पिचासी परसेंट दे रखा है तो बचा कितना पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट की वैल्यू आपको चौबीस सौ दे रखी है, तो पंद्रह चौबीस सौ दे रखा है। यहाँ पर अगर इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, और तीन पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस, डबल जीरो आ गया, बीस पंजे सौ और बीस आठ दूनी सोलह, तो ये सोलह हज़ार आ जाएगा। सोलह हज़ार आ गया भाई साहब। ऐसे आप इसका निकालोगे, मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ फटाफट से, तो इसका आपका छः हज़ार आ जाएगा। ऐसे आप इसका निकालोगे, पच्चीस बराबर आठ हज़ार दे रखा है, <clears throat> पच्चीस चौक सौ, तो आठ चौक बत्तीस हो जाएगा। तो भाई सबसे ज़्यादा निकल के आया है मेरा ई वाला आया, तो वो शहर ई है जहां पर पिक्चर देखने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा है, और वो भी कितना है, बत्तीस हजार है। तो आपका सही जवाब होगा बत्तीस हजार है। और ये नगर आपका कौन सा है, तो ये नगर निकल के आया है मेरे सामने ई वाला। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको देखना होगा, टेबल को सॉल्व करना होगा, ऐसे क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाएंगे। ओके, ऐसे एक क्वेश्चन आप लोग का और बनता है कि भाई साहब वे दो नगर कौन से हैं जहां फिल्मों देखने वालों की संख्या बराबर है। अब तो फायदा हो गया, क्यों? क्योंकि हमारी टेबल पहले से ऑलरेडी बनी हुई है, सॉल्व कर रखा है। तो 6000 एक यहाँ पर था, 6000 एक 6000 यहाँ पर है, तो एक नगर ए हो गया और एक नगर डी हो गया। तो नगर ए और डी में पिक्चर देखने वालों की जो संख्या समान है ए और डी में, तो सही जवाब हो जाएगा मेरे यहाँ से ए और डी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। तो ये था आप लोग का यहाँ पर यूपी पैट का पेपर। इस तरीके से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। नेगेटिव मार्किंग की अगर हम बात करेंगे तो एक बटा चार नेगेटिव मार्किंग है। पाँच पाँच क्वेश्चन हर सब्जेक्ट से रहेंगे, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, राष्ट्रीय आंदोलन हो जाएगा, भूगोल हो जाएगा, इकोनॉमी है, ठीक है ना। साइंस में भी आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो को मिलाकर पांच क्वेश्चन रहेंगे। मैथ बहुत टफ नहीं आनी, क्योंकि मैथ में प्रारंभिक गणित आएगी, पांच ही क्वेश्चन रहेंगे। तो ऐसे में उन छात्रों को ज़्यादा लाभ मिलने वाले जिनको मैथ में बहुत प्रॉब्लम होती है, आप भी मैथ को सॉल्व कर पाएंगे। हिंदी के भी पाँच क्वेश्चन रहेंगे, इंग्लिश के भी पाँच क्वेश्चन रहेंगे, रीजनिंग के भी पाँच क्वेश्चन रहेंगे, लेकिन करंट के दस क्वेश्चन आएंगे। सामान्य जागरूकता आई मीन स्टैटिक के पाँच दस क्वेश्चन आएंगे। दो पैराग्राफ आएंगे जिसमें गद्य खंड या पदखंड आएगा, जिनसे पांच पांच क्वेश्चन मिलकर दस क्वेश्चन बनेंगे।
दो आएंगे ग्राफ और दो आएंगे टेबल। तो ये पूरा सिलेबस है, इसी सिलेबस पर आधारित डेली बेस पर आप लोग को ये पेपर सॉल्व करवाया जा रहा है। तो अगर ये क्लास आपको इंपॉर्टेंट लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो ऐसे में आप लोग क्लास को लाइक जरूर करेंगे, क्लास को अपने सभी दोस्तों के साथ जो भी यहाँ पर UPSSSC PET exam के प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो पेट एग्जाम को कैसे क्वालिफाई करना है, किस तरीके से आपका पेपर रहेगा, तो expected question paper daily base पर आपको मॉक पेपर के माध्यम से सॉल्व करवाए जा रहे हैं। तो बस पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, तो फिर होगी आप लोगों से मुलाकात आप लोगों से आपके नेक्स्ट क्लास में। तो बने रहिए और देखते रहिए आप लोग आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes को। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय बीएसए, जय बीएसए।